Question number 11 when is a body said to have uniform velocity? देखिए, किसी बॉडी की यूनिफॉर्म वेलोसिटी होगी ऐसा आप कब बोल सकते हो, मतलब कब किसी बॉडी के पास यूनिफॉर्म वेलोसिटी होगी? तो देखिए मैं आपको बता दूँ कि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है। क्या वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या है बच्चों आपके पास? वेक्टर क्वांटिटी है। वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी, मतलब समझो वेलोसिटी के पास मैग्नीट्यूड भी होगा, यानी कि वेलोसिटी को एक्सप्रेस करने के लिए आपको मैग्नीट्यूड की भी जरूरत है और डायरेक्शन की भी जरूरत है। ओके, आपको डायरेक्शन की भी जरूरत है। ध्यान से सुनो, अगर इन दोनों में से कुछ भी चेंज हो जाएगा ना, ध्यान से सुनिए, अगर इन दोनों में से कुछ भी चेंज हो जाएगा ना तो वेलोसिटी चेंज हो जाती है। ठीक, अगर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज हो गया, डायरेक्शन नहीं चेंज हुई, तब भी हम मान लेंगे कि वेलोसिटी चेंज हो गई। ठीक, और अगर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड फिक्स है और डायरेक्शन बार-बार चेंज हो रही है, तब भी हम मान लेंगे कि वेलोसिटी क्या हो रही है, चेंज हो रही है। पहले इस कॉन्सेप्ट को अच्छी तरीके से आप समझ लीजिए। देखिए मैं इसको आपको एग्जांपल की हेल्प से बताता हूँ। ओके, देखिए मान लीजिए कि कोई ऑब्जेक्ट यहाँ से चल रहा है, ये देखिए, ये यहाँ पे वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड हमने फिक्स कर दिया, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड हमने कितना कर दिया, फिक्स कर दिया। वेलोसिटी सपोज कितनी है, 2 मीटर पर सेकेंड। ठीक, ये इसका मैग्नीट्यूड है, 2 मीटर पर सेकेंड मतलब एक सेकेंड में 2 मीटर जाएगा। तो पहले ये यहाँ से यहाँ जाता है, फिर ये यहाँ से यहाँ जाता है। देखो डायरेक्शन चेंज हो गई, पहले ये ए से बी की तरफ जा रहा था, अब ये बी से सी की तरफ जा रहा है, अब ये सी से डी की तरफ जा रहा है। ओके स्टूडेंट्स, अब ये डी से एम की तरफ जा रहा है, मान लो ये एम पॉइंट है। तो आप क्या देख रहे हो, इसकी मैग्नीट्यूड तो फिक्स है, 2 मीटर पर सेकंड से चल रहा है, लेकिन डायरेक्शन चेंज हो रही है। तो इस टाइम आप बोलोगे भाई देखो इसकी वेलोसिटी ना, इसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, क्यों? डायरेक्शन चेंज हो रही है, मैग्नीट्यूड फिक्स है लेकिन डायरेक्शन चेंज हो रही है। ठीक, दूसरा एग्जांपल देखिए, अब हम यहाँ पर मैग्नीट्यूड चेंज कर, अ, अ, यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इसकी डायरेक्शन फिक्स कर देंगे और इसका मैग्नीट्यूड चेंज करेंगे। तो देखिए अब हमने डायरेक्शन फिक्स करी, क्या सपोज कोई बॉडी ए से बी की तरफ चल रही है, डायरेक्शन फिक्स कर दी, ए से बी की तरफ ही चल रही है हमेशा, ए से बी की तरफ डायरेक्शन फिक्स हो गई। लेकिन पता है क्या, इसका मैग्नीट्यूड चेंज होता है। कभी तो थोड़े टाइम इंटरवल के लिए तो ये let us से स्टार्टिंग के 2 सेकंड में ये जा रही थी 5 मीटर पर सेकंड से, नेक्स्ट 2 सेकंड में आपने चेक किया तो इसका मैग्नीट्यूड हो गया 10 मीटर पर सेकंड, नेक्स्ट 2 सेकंड में आपने चेक किया तो इसका मैग्नीट्यूड हो गया 2 मीटर पर सेकंड। ठीक है बच्चों, तो ध्यान से चेक करिए, ये वाले केस में क्या हो रहा है, इसका मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, डायरेक्शन तो सेम है, डायरेक्शन सेम है, ए से बी की तरफ मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है। ठीक है, फर्स्ट 2 सेकंड के लिए 5 मीटर पर सेकंड, नेक्स्ट 2 सेकंड के लिए 10 मीटर पर सेकंड, नेक्स्ट 2 सेकंड के लिए 2 मीटर पर सेकंड। ठीक, तो इसका यहाँ पर मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है और डायरेक्शन क्या है, फिक्स है। तो यहाँ पे भी हम मानेंगे वेलोसिटी क्या हो रही है, चेंज हो रही है। तो ना तो ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी है, ठीक, और ना तो ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी है। यूनिफॉर्म वेलोसिटी क्या होती है, जब कोई बॉडी Equal distance equal interval of time में ट्रेवल करेगी, ध्यान से सुन लीजिएगा, equal distance equal interval of time में ट्रेवल करेगी। ये क्या बात कर दी, इक्वल डिस्टेंस अगर इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में ट्रेवल कर रही है, यानी कि उसकी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या है, कांस्टेंट है, ठीक, टू मीटर पर सेकंड है तो टू मीटर पर सेकंड, यानी कि हर एक सेकंड में two metre two metre two metre का डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, यानी कि आप उसका मैग्नीट्यूड भी फिक्स कर दो और डायरेक्शन भी फिक्स कर दो, ठीक। डायरेक्शन एक पर्टिकुलर डायरेक्शन होनी चाहिए कि भाई ए से बी की तरफ ही जा रही है बस, वो दोनों चीजें फिक्स कर दोगे तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी हो जाएगी। मैग्नीट्यूड भी फिक्स कर दो, डायरेक्शन भी फिक्स कर दो, ठीक। दिखाता हूँ, देखिए ये वाला एग्जाम्पल देखिए, यूनिफॉर्म वेलोसिटी में ये बॉडी ए से बी की तरफ जा रही है, तो डायरेक्शन देखिए फिक्स हो गई, डायरेक्शन फिक्स हो गई, पर्टिकुलर डायरेक्शन हो गई, ठीक है, डायरेक्शन फिक्स, और वो डायरेक्शन जो फिक्स हो गई वो किधर से किधर है, ए से बी की तरफ, from A to B fix है कि ए से बी की तरफ जा रही है, कोई डायरेक्शन कभी नहीं चेंज होता है, ठीक। उसके बाद इसका मैग्नीट्यूड भी फिक्स कर दिया, ठीक। ये देखिए जब इसका आप मैग्नीट्यूड फिक्स कर दोगे, let us से कि वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना है इस बार, कुछ भी ले लो, मान लो टू मीटर पर सेकेंड आपने ले लिया है ना, इसका मतलब इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, और वो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम मान लो वन सेकेंड का है, ठीक है, तो हर एक वन सेकेंड में टू मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करती है, टू मीटर पर सेकेंड से हमको पता चलता है, ठीक। तो जैसे ही आपने ये सपोज यहाँ से यहाँ तक का टाइम क्या है, वन, वन सेकेंड है, ठीक, तो ये टू मीटर गई, नेक्स्ट वन सेकेंड में फिर से टू मीटर गई, नेक्स्ट वन सेकेंड में फिर से टू मीटर गई, नेक्स्ट वन सेकेंड में फिर से टू मीटर गई, नेक्स्ट वन सेकेंड में फिर से टू मीटर गई। तो इस तरीके से ये बॉडी क्या कर रही है, equal distance equal interval of time में ट्रेवल कर रही है, हर एक सेकंड में टू मीटर, तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड फिक्स हो गया और एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रही है। तो ऐसी वाली बॉडी की वेलोसिटी को हम क्या बोलते हैं, यूनिफॉर्म वेलोसिटी बोलते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो बस आंसर लिख दीजिए क्या, when a body covers equal distances in equal interval of time in a particular direction। ये बात लिखना भूल मत जाना, in a particular direction, direction आपको पर्टिकुलर करनी पड़ेगी, फिक्स करनी पड़ेगी, ठीक। It is say, it is said to have uniform velocity. Okay बच्चों, अब देखिए ये वाली यूनिफॉर्म वेलोसिटी क्यों नहीं थी, यहाँ मैग्नीट्यूड तो फिक्स था, डायरेक्शन चेंज हो रही है, पर्टिकुलर डायरेक्शन वाला कंडीशन यहाँ फुलफिल नहीं हो पा रहा था, तो ये क्या हो गया, यूनिफॉर्म वेलोसिटी का एग्जाम्पल ये नहीं है। यहाँ पे क्या प्रॉब्लम थी, यहाँ पर डायरेक्शन तो पर्टिकुलर हो गई थी, ये देखिए यहाँ डायरेक्शन तो पर्टिकुलर हो गई थी, लेकिन ये वाला केस नहीं फुलफिल हो पा रहा था, ये वाला equal distances in equal interval of time नहीं हो पा रहा था। क्यों? मैग्नीट्यूड बार बार चेंज हो रहा है भाई। स्टार्टिंग के एक सेकंड में तो फाइव मीटर जाएगा, नेक्स्ट एक सेकंड में, नेक्स्ट वन सेकंड में टेन मीटर जाएगा, नेक्स्ट वन सेकंड में टू मीटर जाएगा, तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस नहीं ट्रेवल कर रहा था, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड नहीं फिक्स था, इसलिए यूनिफॉर्म का एग्जाम्पल ये नहीं है, ठीक। यहाँ पर दोनों चीजें फिक्स हो गई, क्या, इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन और equal distances in equal interval of time, इसलिए ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी का एग्जाम्पल है। ओके स्टूडेंट्स, तो I think इस एग्जाम्पल की हेल्प से आपको ये समझ में आया होगा, नोट कर लीजिए।